Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज हमारे पास यहाँ पे जो स्मार्टफोन है वो है Realme Narzo 50i। जी हाँ, एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है Narzo की तरफ से और काफ़ी बढ़िया फीचर्स के साथ इसी स्मार्टफोन को इंडिया में लॉन्च किया गया है काफ़ी कम कीमत में। जी हाँ, बॉक्स कुछ इस तरीके से नजर आता है, चारों तरफ यहाँ पे Narzo का ब्रांडिंग और साथ ही साथ Narzo 50i mention किया गया है और जो डिवाइस के बारे में हाईलाइटिंग पॉइंट्स है बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है, जैसे कि 5000 मिली एम्पियर का massive battery, 6.5 inches large display, powerful octa core processor. इसका इसी स्मार्टफोन में दो वेरिएंट है, four G B RAM and sixty four G B ROM. इसके अलावा two G B RAM and thirty two G B internal storage. और इस स्मार्टफोन का जो कलर है वो मिंट ग्रीन मेरे पास कलर है। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन में और एक कलर है कार्बन ब्लैक, और दोनों ही वेरिएंट का काफ़ी कम कीमत है और प्राइस यहाँ पे मेंशन किया गया है, लेकिन एग्जैक्ट कीमत आगे इस वीडियो में शेयर करूंगा। चलिए सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं। और यहाँ पे बॉक्स को हमने ओपन कर दिया है और कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक सेक्शन देखने को मिलता है और इसी सेक्शन के अंदर यहाँ पे सिम इजेक्टर है। इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशन Realme की तरफ से और इसके अलावा कुछ इस तरीके से प्रोटेक्शन के साथ में Realme Narzo 50i device है। काफ़ी बढ़िया डिवाइस है, बेहतरीन लुक्स के साथ ये स्मार्टफोन है। बाकी कंटेंट्स के ऊपर बात करूँगा गाइस, यहाँ पे एक अडॉप्टर मिलता है जो सपोर्ट करता है 10 वाट चार्जिंग। जी हाँ, इसके अलावा इसी स्मार्टफोन के साथ हमें दिया गया है एक माइक्रो यूएसबी केबल। ये सभी कंटेंट्स इसी स्मार्टफोन के बॉक्स के अंदर है। और चलिए फिलहाल इस प्रोडक्शन से इसी स्मार्टफोन को निकालते हैं Realme Narzo 50i। जी हाँ, काफ़ी बढ़िया लुक्स के साथ ये स्मार्टफोन नज़र आ रहा है, बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिल रहा है और कुछ अलग ही यहाँ पे मिंट क्रीम कलर में ये Realme Narzo 50i नज़र आ रहा है। जी हाँ, जहाँ लगा हुआ है single rear camera, LED flash और साथ ही साथ Narzo का ब्रांडिंग और स्पीकर ग्रिल बैक बॉडी में यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। और यहाँ पे कुछ यहाँ पे लेदर फील जैसा बैक बॉडी देखने को मिल रहा है। और मुझे तो खास करके इस स्मार्टफोन का जो कलर है, बैक बॉडी है, बहुत ही बढ़िया लगा। लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी शानदार है। अपने प्राइस पॉइंट पे बहुत ही अच्छा एक स्मार्टफोन है ये Realme Narzo 50i looks, design, build quality के मामले में। फिजिकल ओवरव्यू के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर साथ ही साथ पावर बटन नजर आता है। और यहाँ पे जो बैक बॉडी है वो पॉलीकार्बोनेट का बैक बॉडी दिया गया है। नीचे की तरफ यहाँ पे माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, primary microphone, secondary microphone, 3.5 mm audio jack भी दिया गया है। अच्छी बात है, सेकेंडरी माइक्रोफोन भी इसी स्मार्टफोन के साथ यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे सिम ट्रे नजर आता है, ट्रिपल स्लॉट के साथ इस स्मार्टफोन की सिम ट्रे दिया गया है। ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है। वैसे मैं इस स्मार्टफोन में दो कलर है, एक मिंट ग्रीन, ये जो कलर है मेरे पास ये मिंट ग्रीन कलर बहुत ही बढ़िया कलर है और काफ़ी इंटरेस्टिंग डिवाइस को बनाता है लुक्स के मामले में। इसके अलावा कार्बन ब्लैक भी है, लेकिन दोनों कलर के कॉम्बिनेशन में कंपैरिजन में ये कलर बहुत ही बढ़िया है। तो ओवरऑल ये Realme Narzo 50i device आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ पे चलिए डिस्प्ले को हम यहाँ पे देखते हैं और यहाँ पे देख सकते हो वाटर ड्रॉप स्क्रीन के साथ इसी स्मार्टफोन के डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। काफ़ी एक लार्ज स्क्रीन है। जी हाँ गाइस, 6.5 इंचेस का यहाँ पे एच डी प्लस स्क्रीन दिया गया है। I P S L C D का यहाँ पे उपयोग किया गया है। 400 निट्स टाइप का ब्राइटनेस है और यहाँ पे एच डी प्लस जो रिजोल्यूशन का डिस्प्ले दिया गया है seven twenty into sixteen hundred का पिक्सल्स के साथ में टू सेवेंटी पी पी आई है, eighty point eight percent screen to body ratio है, ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो रखा गया है। तो एक अच्छा क्वालिटी का अगेन प्राइस पॉइंट पे डिस्प्ले भी प्रोवाइड कर दिया गया है Realme Narzo 50i में और आपको एक बढ़िया एक्सपीरियंस भी मिलेगा। और डिवाइस की परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस में four G B RAM and sixty four G B internal storage भी देखने को मिलता है। और साथ ही साथ अगर आपको two G B RAM and thirty two G B ROM variant चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। और डिवाइस की यहाँ पे प्रोसेसर के ऊपर बात करूँ तो गाइस यहाँ पे one point six gigahertz clock speed के साथ में ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। यूनिसॉक यहाँ पे S C nine eight six three A यहाँ पे प्रोसेसर दिया गया है। प्रोसेसर ख़राब नहीं है, एक पावरफुल चिपसेट है डेफिनेटली। यहाँ पे गेमिंग के लिए भी काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा, लेकिन हैवी गेमिंग के लिए इतना कुछ बढ़िया नहीं रहेगा। और डिवाइस फिलहाल यहाँ पे गो एडिशन से चल रहा है, Realme UI version का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। तो ओवरऑल एक कहीं ना कहीं अच्छा प्रोसेसर के साथ में भी ये डिवाइस आता है Realme Narzo 50i। और इसी स्मार्टफोन की बैटरी परफॉर्मेंस के ऊपर गाइस बात करूँ तो इसी स्मार्टफोन में हमें देखने को मिल जाता है 5000 मिली एम्पियर का बैटरी। ऑब्वियसली यहाँ पे बैटरी बैकअप काफ़ी बढ़िया आ, हमें देखने को मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ है, यहाँ पे फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं दिया गया है। बैटरी लाइफ तो डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया रहेगा, लेकिन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट इस स्मार्टफोन में नहीं है। और इसी स्मार्टफोन की सिक्योरिटी के ऊपर बात करूँ गाइस तो इसी स्मार्टफोन में हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर बिल्कुल भी नहीं दिया गया है, लेकिन फेस अनलॉक का ऑप्शन अवेलेबल है। और यहाँ पे जो फेस अनलॉक है वो भी काफ़ी बढ़िया तरीके से डिवाइस को अनलॉक कर देता है, हमने यहाँ पे देखा है। और इसी स्मार्टफोन की चलिए और कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करते हैं। इसी Realme Narzo 50i जो डिवाइस है ये सिंगल रियर कैमरा के साथ में आता है। और जो यहाँ पे रियर कैमरा दिया गया है 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा दिया गया है अपर्चर एफ टू पॉइंट ज़ीरो के साथ में। और यहाँ पे वीडियोग्राफी के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे रियर कैमरा जो 8 मेगापिक्सल दिया गया है, इसमें ten eighty P thirty F P S पे वीडियो शूट करने का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। और जो डिवाइस है वो 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा के साथ में आता है अपर्चर एफ टू पॉइंट टू के साथ में। और यहाँ पे जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है ये भी यहाँ पे ten eighty P thirty F P S support करता है। और इसी स्मार्टफोन के साथ मैंने कुछ फोटोज़ क्लिक किया है जो आगे यहाँ पे शेयर करके आप लोगों को दिखाऊंगा।
और यहाँ पे कैमरा हमने ऑन कर दिया है, देख सकते हो तरह तरह के मोड्स भी अवेलेबल है। और यहाँ पे एआई यहाँ पे कैमरा दिया गया है, तो डेफिनेटली 8 मेगापिक्सल है, लेकिन काफ़ी हद तक यहाँ पे अच्छा फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी के मामले में ये डिवाइस रहेगा, लेकिन इतना कुछ बढ़िया नहीं रहेगा। एवरेज यहाँ पे आपको कैमरा क्वालिटी इसी स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे कुछ कैमरा सैंपल यहाँ पे देख सकते हो, 5 मेगापिक्सल का सेल्फी ओके मैं कहूँगा, आउटस्टैंडिंग नहीं है। प्राइस पॉइंट पे ठीक ठाक यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। रियर कैमरा भी काफ़ी हद तक परफॉर्म अच्छा कर लेता है और लो लाइट कंडीशन में ये डिवाइस कुछ इतना बेटर नहीं होगा, लेकिन आउटडोर या फिर डे लाइट कंडीशन में ओके परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा इसी Realme 50i device में। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में। इस स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट है वो आता है two G B RAM and thirty two G B internal storage के साथ में, जिसका प्राइस इंडिया में रखा गया है seven thousand four hundred and ninety nine rupees. जी हाँ, ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का डिवाइस है। और जो four G B RAM and sixty four G B internal storage है, इसका प्राइस इंडिया में रखा गया है eight thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट नाइन थाउजेंड का डिवाइस है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से देखा जाए, Realme Narzo 50i जो डिवाइस है वो काफ़ी हद तक अच्छा डिवाइस है, लेकिन फोर जी बी नाइन थाउजेंड में मेरे ख्याल से इतना कुछ बेटर नहीं है, क्योंकि प्रोसेसर थोड़ा सा वीक है। प्राइस पॉइंट पे सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के डिवाइस के हिसाब से ठीक है, लेकिन नाइन थाउजेंड के डिवाइस के हिसाब से बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो यही दोस्तों इसी Realme Narzo 50i के अनबॉक्सिंग और इस डिवाइस के बारे में उम्मीद है आप सबको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।